Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। दो से अठारह साल के बच्चों को लगाई जाएगी कोवैक्सीन। भारत ने पंचानवे करोड़ वैक्सीनेशन का आंकड़ा पार कर लिया है। बता दें, इसी बीच बच्चों की वैक्सीन को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। सरकार ने बच्चों की सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए कोवैक्सीन की मंजूरी दे दी है, यानी अब दो से अठारह साल के बच्चों को कोवैक्सीन लगाई जाएगी। बता दें कि भारत बायोटेक और आईसीएमआर ने मिलकर कोवैक्सीन को बनाया है। वह भारतीय कोरोना टीका है। कोरोना वायरस के खिलाफ कोवैक्सीन क्लिनिकल ट्रायल में लगभग अठहत्तर प्रतिशत असरदार साबित हुई थी। वोटर कार्ड सुधारने के लिए प्रशासन चलाएगा विशेष अभियान। राजधानी में एक नवंबर से 18 प्लस वोटरों की संख्या बढ़ाने के लिए अभियान की शुरुआत होगी। बता दें, मतदाता सूची के विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2022 के तहत सोमवार को उपायुक्त छवि रंजन ने समाहरणालय में बैठक की। इस दौरान सभी मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल के प्रतिनिधि, निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी व सहायक निर्वाचन निबंधन पदाधिकारी मौजूद रहे। उपायुक्त ने कहा कि एक जनवरी 2022 को जिनकी उम्र 18 वर्ष हो जाएगी, उन्हें वोटर बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आवेदन प्राप्त करें। सभी योग्य नागरिकों को मतदाता सूची में जोड़े। उन्होंने मतदाता सूची से नाम हटाने को लेकर विशेष ध्यान देकर यानी पूरी जांच के बाद ही कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। आदिवासी भूमि की अवैध बिक्री की शिकायत सीधे सुनेगी विधानसभा कमेटी। आदिवासी जमीन की अवैध खरीद बिक्री की शिकायत विधानसभा की विशेष कमेटी सुनेगी। बता दें, भुक्तभोगी दस्तावेज के साथ अपनी शिकायत सीधे कमेटी को भेज सकेंगे। एनटीपीसी एसपीटी एक्ट के प्रावधानों के उल्लंघन के संबंध में भुक्तभोगी को पूरे कागजात देने होंगे। बता दें, आदिवासी जमीन के अवैध हस्तांतरण की जांच के लिए विधानसभा द्वारा गठित विशेष कमेटी इसे लेकर आम सूचना जारी करेगी। झामुमो के वरिष्ठ विधायक स्टीफन मरांडी को इस विशेष कमेटी का संयोजक बनाया गया है। झारखंड में रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक लाउडस्पीकर बजाने पर रोक। दुर्गा पूजा के दौरान सार्वजनिक स्थलों पर रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक लाउडस्पीकर बजाने पर प्रतिबंध है। बता दें, झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद ने इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। परिषद ने दिन में भी लाउडस्पीकर बजाने और उसके साउंड की सीमा तय कर दी है। परिषद के सदस्य सचिव वाई के दास ने इससे संबंधित आदेश भी जारी कर दिया है। कहा गया है कि उक्त अवधि में सार्वजनिक स्थल पर लाउडस्पीकर का प्रयोग दंडनीय है। परिषद ने लाउडस्पीकर ध्वनि की सीमा भी निर्धारित की है। तेज आवाज़ में लाउडस्पीकर नहीं बजा सकते। इसके तहत औद्योगिक क्षेत्र में सत्तर से पचहत्तर डेसिबल, वहीं व्यावसायिक क्षेत्र में पचपन से पैंसठ, आवासीय क्षेत्र में पैंतालीस से पचपन डेसिबल, तक ही साउंड रखनी है। वहीं शांत क्षेत्र यानी अस्पताल, शैक्षणिक संस्थान, कोर्ट अथवा धार्मिक स्थल हैं, वहां के 100 मीटर के दायरे में लाउडस्पीकर इस्तेमाल किया जाता है तो इसकी सीमा दिन में 50 डेसिबल और रात में 10 बजे तक 40 डेसिबल ही रखनी होगी। पेट्रोल की कीमत शतक पार। बड़े शहरों की तरह झारखंड के कोडरमा जिले में भी पेट्रोल की कीमतों ने शतक जड़ दिया है, जबकि डीजल भी पेट्रोल को टक्कर देने की पूरी कोशिश में है। बता दें, डीजल की कीमत भी शतक लगाने से महज तिरसठ पैसा ही पीछे है। पेट्रोल व डीजल की कीमतों में सोमवार को एक बार फिर बढ़ोतरी हुई तो आम लोगों के समक्ष दोहरा संकट खड़ा हो गया। बता दें, पहले से खाद्य सामग्री, रसोई गैस की बढ़ी कीमतों की मार झेल रहे लोगों को अब पेट्रोल सौ रुपया एक पैसा प्रति लीटर, वहीं डीजल निन्यानवे रुपया सैंतीस पैसे प्रति लीटर मिल रहा है। उड़ीसा से बंगाल जा रहे थे डेढ़ सौ प्रवासी श्रमिक, बस खींच ले गए फाइनेंसर। उड़ीसा से बंगाल जा रही एक बस को ओरमांझी में रोककर सभी सवारियों को उतार दिया गया। उक्त बस में सवार सभी प्रवासी श्रमिक थे। बस को फाइनेंसर ने किस्त नहीं जमा करने पर सीज कर लिया था। बता दें, नीचे उतरने के बाद श्रमिकों ने हंगामा किया। सूचना मिलने पर ओरमांझी थाना पुलिस पहुंची और मामले की जानकारी ली। बताया गया कि जगकाली नामक बस में डेढ़ सौ प्रवासी श्रमिक संबलपुर उड़ीसा से मुर्शिदाबाद बंगाल जा रहे थे। एन एच बीस फोर लेन में लक्ष्मी फाइबर सूत मिल ओरमांझी के पास एक सुमो सवार लोगों ने बस को रोका और उसमें सवार सभी प्रवासी श्रमिकों को जबरन बस से उतार दिया। शराब दुकान में घुसे चोर। राजधानी रांची के सर्कुलर रोड स्थित शराब दुकान में सोमवार की देर रात चोर घुस गए। बता दें, मंगलवार की सुबह दस बजे शराब दुकान में काम करने वाले कर्मी जब दुकान गए तो देखा कि शराब की बोतलें इधर उधर फेंकी हुई है। शराब दुकान से चोरों ने अनुमानित दस हजार रुपये मूल्य की शराब चोरी कर ली है। इस घटना की सूचना लालपुर थाना की पुलिस को दी गई है। घटना की जानकारी मिलते ही लालपुर थाना की पुलिस घटनास्थल पहुंची। मामले की जांच की जा रही है। पुलिस ने आशंका जताई है कि चोरों ने पहले रैंकिंग की, उसके बाद इस घटना को अंजाम दिया है। फूलों से सजा मां छिन्नमस्तिका दरबार। सिद्धिपीठ रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर को इतना खूबसूरत तरीके से सजाया गया है कि मंदिर आने वाले श्रद्धालु अपने कैमरे में इस मनोरम दृश्य को कैद करने में मिस नहीं करना चाह रहे। बता दें, विभिन्न प्रकार के फूलों से मंदिर की भव्य सजावट की गई है। रात में मंदिर दुधिया रोशनी से जगमगा रहा है। इसका कारण अब मंदिर में श्रद्धालुओं का धीरे धीरे आना और सेल्फी लेना शुरू हो गया है। बता दें, कोलकाता से आए दो दर्जन से भी अधिक कारीगरों ने एक सप्ताह तक खूब मेहनत कर दो दिनों तक लगातार काम कर मंदिर को खूबसूरत ढंग से सजाया है।
रांची में सप्तमी पर निकली फूलपात्री यात्रा, जवान हवा में फायरिंग कर देते हैं सलामी। सप्तमी के अवसर पर जैप एक में मंगलवार को फूलपात्री शोभा यात्रा निकाली गई। बिगुल और बैंड की धुन के बीच शोभा यात्रा निकाली गई। शोभा यात्रा हाई कोर्ट के रास्ते से निकलती हुई कमांडेंट अनीश गुप्ता के आवास से गुजर कर सिद्धार्थनगर के लिए रवाना हुई। बता दें, इस अवसर पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु उपस्थित रहे। इसमें महिलाओं और बच्चों की संख्या अधिक थी। फूलपात्री की इस शोभा यात्रा के दौरान नौ पेड़ों की पूजा की जाती है। इसके बाद जवान हवा में फायरिंग कर प्रकृति को सलामी देते हैं। प्रकृति को सलामी देने के पीछे का उद्देश्य गोरखा समाज द्वारा प्रकृति को धन्यवाद करना है। बता दें, बिगुल व बैंड की धुन पर महिलाएं थिरकते हुए श्रद्धा में लीन होती हैं। बच्चियों का भविष्य सुनिश्चित करने में रांची पहले स्थान पर। बेटियों का भविष्य संवारने में राज्य में राजधानी रांची पहले स्थान पर है। बता दें, राज्य के छः लाख माता पिता ने अपने बेटियों के भविष्य में आने वाली अड़चनों को दूर कर उन्हें उड़ान देने के लिए डाकघरों में सुकन्या समृद्धि योजना में खाता खुलवाया है। बता दें, इस योजना के तहत राजधानी रांची में खाता खुलवाने वालों की संख्या सर्वाधिक है। डाकघर के मुताबिक जिले में कुल एक लाख से अधिक बच्चों के खाते खोले गए हैं। वहीं दूसरे स्थान पर हजारीबाग जिला है, जहां नब्बे हजार से अधिक खाता खोले गए हैं। गुमला के अलकतरा प्लांट में लगी आग। गुमला मुख्यालय से पाँच किलोमीटर दूर उर्मी स्थित रुपेश कुमार लाल के अलकतरा प्लांट में मंगलवार की सुबह भीषण आग लग गई। इस घटना में लाखों रुपए के नुकसान की आशंका लगाई जा रही है। बता दें, घटना सुबह करीब साढ़े चार बजे की है। प्लांट में दो से तीन मजदूर काम कर रहे थे, उसी दौरान आग लग गई। आग लगने की सूचना मजदूरों ने प्लांट के मालिक को दी, तब इसकी जानकारी अग्निशमन विभाग को दी गई। सूचना के बाद अग्निशमन दस्ता मौके पर पहुंचा और करीब डेढ़ घंटे के प्रयास के बाद आग पर काबू पाया। झारखंड के नक्सल विरोधी अभियान में आएगी तेजी। झारखंड में नक्सल विरोधी अभियान व विधि व्यवस्था को धार देने की कवायद तेज की गई है। इसके लिए पुलिस मुख्यालय ने राज्य के एक सौ सत्तावन कंपनी जवानों को लोकेशन एक साथ बदल दिया है। बता दें, इसके पीछे तर्क दिया गया है कि इससे जवानों में ऊर्जा का संचार होगा, नया जगह होगा तो वे खुद को तरोताज़ा महसूस करेंगे। इससे नक्सल विधियों अभियान पर सकारात्मक असर पड़ेगा। बता दें, ये एक सौ सत्तावन कंपनी जवान झारखंड सशस्त्र police, JAP, India reserve battalion IRB, विशिष्ट इंडिया रिजर्व बटालियन के हैं, जो विभिन्न प्रतिष्ठान पिकेट थाना में प्रतिनियुक्त थे। नक्सल विरोधी अभियान में ए स्मॉल एक्शन टीम के रूप में तैनात थे।
पलामू में मालगाड़ी की चपेट में आने से 80 भेड़ों की कटकर मौत। पलामू जिला के मोहम्मदगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत लटपौरी गांव के पंचायत भवन के निकट सोमवार को मालगाड़ी की चपेट में आने से करीब 80 भेड़ों की कटकर मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक बिहार के औरंगाबाद जिला अंतर्गत अंकोरहा गांव के चरवाहे अपनी भेड़ों को चराते हुए मोहम्मदगंज की ओर जा रहे थे। इसी बीच रेलवे ट्रैक पार करने के दौरान भेड़ इधर उधर भागने लगी। इसी दौरान अचानक डाउन रेलवे लाइन पर एक मालगाड़ी आ गई। इसकी चपेट में आने से करीब 80 भेड़ों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। बता दें, चरवाना भयभीत विचलित होकर घटनास्थल से रवाना हो गए। पारा शिक्षक अस्थायीकरण पर जल्द निर्णय। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पारा शिक्षकों को आश्वस्त किया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के झारखंड लौटते ही उनके अस्थायीकरण व वेतनमान से संबंधित नियमावली पर निर्णय ले लिया जाएगा। उन्होंने सोमवार को एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल को यह आश्वासन दिया है। उनके बुलावे पर प्रतिनिधिमंडल उनसे मिलने पहुंचा था। राज्य के पर्यटन स्थल का होगा विकास। राज्यपाल राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि राज्य में पर्यटन क्षेत्रों का विकास अपेक्षित गति से नहीं हो पाया है, जबकि यहाँ पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं। उन्होंने पर्यटन विभाग के अधिकारियों के साथ राजभवन में सोमवार को बैठक के दौरान कहा कि वह राज्य के प्राकृतिक दृष्टिकोण से समृद्ध पर्यटक स्थलों में आधारभूत संरचनाएं विकसित कराने के लिए समर्पित भाव से काम करें। इस काम में राशि की चिंता न करें। जरूरत पर वह केंद्र सरकार से वार्ता कर झारखंड में पर्यटन के विकास के लिए राशि की मांग करेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.